नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। आपकी परछाई हमारे दिल में है, आपकी यादें हमारी आंखों में हैं। आपको हम भुलाए भी तो कैसे, क्योंकि आपकी मोहब्बत हमारी सांसों में है। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के daily rashifal की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी बधाइयाँ और गुड विशेस हो। तो चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं। अगर तुम मुसीबत में हो तो ये मत सोचो कि अब कौन सा दोस्त काम आएगा, बल्कि ये सोचो कि अब तुम्हें कौन सा दोस्त छोड़ कर जाएगा। इंसान के आंसू तब तक जायज होते हैं जब वो किसी और की तकलीफ महसूस करके निकले हों, खुद की नहीं। जब इंसान नाराजगी खत्म करने की पहल करता है तो उसका ये मतलब नहीं कि वो गलत है, बल्कि इसका मतलब उसे अपनी आन से ज्यादा तुमसे रिश्ता अजीज है। अगर इंसान को ये पता चल जाए कि जब वो अपने रब के सामने सिर झुकाता है तो उस पर रहम की कितनी बरसात होती है, तो वो सजदे से सिर उठाना नहीं चाहेगा। झूठ बोलने वाले आदमी की सबसे बड़ी सजा ये है कि उसके सच का भी कोई एतबार नहीं करता। किसी को पाने की तमन्ना करके उसके पीछे मत भागो, बल्कि उसके काबिल बन जाओ, वो खुद ब खुद तुम्हारे पीछे आएगा। सब्र दो तरह का होता है, एक जो नापसंद हो उसे बर्दाश्त करना और दूसरा जो पसंद हो उसका इंतजार करना। लोग प्यार के लिए होते हैं और चीजें इस्तेमाल करने के लिए। बात तो उस वक्त बिगड़ जाती है जब चीजों से प्यार किया जाए और लोगों का इस्तेमाल किया जाए। अपनी किस्मत पर वो रोता है जो भगवान को नहीं मानता, क्योंकि भगवान को मानने वाले की उम्मीद कभी खत्म नहीं होती। याद रखो कि इस दुनिया से तुम्हारा वजूद है, तुमसे इस दुनिया का नहीं, क्योंकि कश्ती जब तक पानी में रहती है वो तैरती है, पानी कश्ती में आते ही वो डूब जाती है। अगर तुम कभी किसी की हेल्प करो तो कभी किसी से उसके बारे में बात मत करो। अगर तुम किसी को छोटा देख रहे हो तो तुम उसे दूर से देख रहे हो, और दूर से सब चीजें छोटी नजर आती हैं। असलियत का पता तो सामने से होता है। किसी की मदद करते वक्त उसके चेहरे की ओर मत देखो, हो सकता है उसके चेहरे की शर्मिंदगी तुम्हारे दिल में गरूरी का बीज बो दे। अपनी जुबान को काबू में रखने वाला हमेशा फायदे में रहता है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग यानी कि लकी कलर आज जामुनी बन रहा है और जो लकी नंबर है वो नंबर 7 रहेगा।
आज पिछली बातों को भूलकर आगे बढ़ने का समय है, आपकी प्रगति के लिए सहायक रहेगा। फिर भी आपको मिले हुए अपयश से या लोगों के द्वारा मिली हुई निराशा के द्वारा जो बातें आपने सीखी हुई हैं उन बातों को मत भूलिएगा। नए रिश्ते बनाते समय लोग आप में दिलचस्पी क्यों रख रहे हैं, इस बात का ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है आपके लिए। साथ में आज कोई भी अगर फैसला लेते हैं तो आपको किसी एक्सपर्ट की राय लेना बहुत ज़रूरी है, वरना आपका फैसला कुछ हद तक गलत भी साबित हो सकता है। इसलिए इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना आपके लिए बहुत बड़ा फ़ायदा लेकर आ सकता है। साथ ही में आज सरकारी अधिकारियों को जो है थोड़ी बहुत परेशानी भी हो सकती है, इसलिए आपको हर परेशानी से सुलझने के मौके भी साथ ही साथ में मिलते रहेंगे। आज दूसरों पर निर्भर रहने की अपेक्षा जो है अपनी भावनाओं पर विश्वास रखकर काम करने से बहुत ही परेशानियों का हल किया जा सकता है। इसके साथ ही रिश्तेदारों से रिलेटेड कोई विवाद सुलझने से रिश्तों में दोबारा मधुरता भी नजर आएगी। यानी कि अगर कोई विवाद चल रहा था वो जल्दी ही सुलझ जाएगा और दोबारा से आपके बीच में जो है संबंध बढ़िया बनते नजर आ सकते हैं। किसी भी तरह की यात्रा को स्थगित रखिएगा क्योंकि कुछ नुकसान होने की स्थितियां भी बनी हुई हैं अभी अभी। बिना वजह किसी के साथ झगड़ा मत करें, अपने गुस्से और आक्रोश को जो है कंट्रोल करना सीखें, वरना आपके लिए कुछ थोड़ी बहुत जो है वो मुसीबत भी हो सकती है। साथ में आज परिवार में आपकी वजह से खुशियां भी आ सकती हैं। काम और प्रगति आपके हाथ में रहेगी। व्यक्तिगत बातों को जो है आप ज़रा अपने पास ही रखिए, पर्सनल चीज़ें अपने तक ही सीमित रखिए, किसी को मत बताइए। आज अगर आप ऐसा करेंगे तो आप प्रगति की ओर बढ़ते नजर आएंगे। आपके ऊपर बढ़ी हुई जिम्मेदारियों को आप बखूबी निभा रहे हैं, निभा पाएंगे। फिर भी अपने काम से समाधान प्राप्त होना आपके लिए मुश्किल हो सकती है आज के लिए। सितारे आपके बारे में ये भी कहते हैं कि आज आपकी पॉजिटिविटी, पॉजिटिव जो सोच है वो आपके लिए नई उपलब्धियां का निर्माण भी कर रही है। कुछ विशिष्ट लोगों के कॉन्टैक्ट्स में आने से आपकी विचार शैली में हैरानीजनक परिवर्तन देखने को मिल सकता है, जिससे लोग देखकर बहुत ही हैरान रह सकते हैं। साथ ही में आज इस समय आर्थिक स्थितियां भी आपके पक्ष में ही नजर आ रही हैं। आज किसी नज़दीकी व्यक्ति के ज़रिए फिजूल आपकी आलोचना करने से आपका मन व्यथित रह सकता है। इस समय अपनी प्लानिंग्स को दोस्तों व रिश्तेदारों के साथ शेयर मत कीजिएगा। कोई भी बात लीक होने से आपके जो काम है बनते बनते वो भी विघ्न पड़ सकता है, बिगड़ सकते हैं, तो इस बात का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ेगा।
आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर के बारे में। आज बिजनेस और करियर में इस समय व्यवसाय में बहुत ही ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता पड़ सकती है आपको। साझेदारी के व्यवसाय में पारदर्शिता बनाकर रखना होगा। गलत फहमी संबंधों में दरार भी उत्पन्न कर सकती है। साथ में अधिक पैसा अपने व्यवसाय पर मत लगाएं। अभी परिस्थितियां अनुकूल नहीं हैं। अभी थोड़ा सा टाइम लेट यानी कि टाइम को जो है थोड़ा आगे बढ़ा दीजिए, उसी के बाद कुछ नया कीजिए या फिर पैसा लगाइएगा। इसी के साथ ही आज सितारे ये भी कह रहे हैं कि आज काम से रिलेटेड फैसला लेते समय व्यक्तिगत बातों का भी ध्यान रखना होगा, यानी पर्सनल चीज़ों का, पर्सनल बातों का। पैतृक व्यवसाय से रिलेटेड कार्यों में आज पॉजिटिविटी नजर आएगी, पॉजिटिव परिणाम मिलेंगे। परिवार के वरिष्ठ अधिकारियों को, व्यक्तियों को का सहयोग जो है वो आपको मिल सकता है। उनकी सलाह से आपके कामों को काफ़ी हद तक जो है वो मदद मिलती हुई नज़र आ सकती है। लेकिन अभी कोई भी नई प्लानिंग्स बनाने के लिए समय ठीक-ठाक तो नहीं है। वर्तमान गतिविधियों पर भी ध्यान देना होगा, यानी कि जैसा चल रहा है उसे भी वैसा ही चलने दीजिए। आपके लिए यही जो है समय उत्तम रहेगा। आज करियर से रिलेटेड फैसला लेते समय सोच विचार ज़रा ज़रूर कर लीजिएगा। भावनाओं को ज़्यादा महत्व ना दें। जितना हो सके आज आपको जो है अपने दिमाग की बात सुननी चाहिए। दिमाग से अगर आप काम करेंगे तो यकीन मानिए आज के दिन ज़्यादा ही सफलता हासिल हो सकती है भावनाओं से ज़्यादा। तो इस बात का ध्यान रखना होगा आपको। तो अब आगे बढ़ लेते हैं और बात कर लेते हैं आज की जो है लव लाइफ के बारे में। तो लव लाइफ आज के बारे में कहती है कि अपने कार्यक्षेत्र के तनाव को घर पर हावी मत होने दीजिएगा। कुछ समय जीवन साथी और बच्चों के साथ भी ज़रूर बताएं, उन्हें बहुत अच्छा लगेगा। और साथ ही में आज आप उनकी प्रॉब्लम्स को सुलझा भी सकते हैं अगर कोई दिक्कत आ रही है तो। अलग हो रहे लोगों को मानसिक तकलीफ ज़्यादा हो सकती है, जिनका रिश्ता जो है टूट रहा है या फिर रिलेशनशिप से अलग हो रहे हैं, तो उनके लिए जो है थोड़ा बहुत समय जो है कुछ मायूसी भरा रह सकता है। आज विवाहित जो लोग हैं परिवार को आगे बढ़ाने के लिए प्रयत्न कर सकते हैं, आगे की प्लानिंग्स कर सकते हैं। साथ ही में आज विवाहित जीवन भी सुख में बहुत ही बीत सकता है। प्रेम संबंधों को पारिवारिक स्वीकृति मिलने में राहत भी मिल सकती है, यानी कि अगर आप रिलेशन के बारे में अपने माता-पिता से शेयर करते हैं तो इसमें हाँ का जवाब 90% तक मिल सकता है, जो कि बहुत ही बढ़िया रहेगा। यकीन मानिए आपके पेरेंट्स आपकी बातों को ज़रूर समझ पाएंगे और आपका रिश्ता उन्हीं से होगा जिनसे आप करवाना चाहते हैं।
आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज के हेल्थ के बारे में। तो हेल्थ कहती है कि स्वास्थ्य बहुत ही बढ़िया दिख रहा है आज के लिए। सिर्फ अत्यधिक व्यस्तता की वजह से थकान होगी और कमज़ोरी हो सकती है, बाकी ठीक ठाक ही रहने वाला है। कई लोगों को स्वास्थ्य पर नज़र डालनी होगी क्योंकि एसिडिटी हो सकती है। इसका कारण हो सकता है भारी खाना, जंक फूड्स खाना, और ये सब चीज़ें आपकी सेहत के लिए तो बिल्कुल भी ठीक नहीं है, बल्कि किसी को भी नहीं खानी चाहिए। शरीर को तंदुरुस्त बनाए रखने के लिए आपको एक्सरसाइज करनी चाहिए और योगा भी ज़रूर करें। स्वास्थ्य बाकी ठीक ठाक ही रहेगा। बाकी जो है नेगेटिव वातावरण से अपना बचाव कीजिए प्लीज़, और हाँ, सेफ्टी ज़रूर बरतिएगा। जितना हो सके उतना घर पर रहिए। ज़्यादा से ज़्यादा जो है आप अपने बच्चों को भी इसी चीज़ की प्रेरणा दीजिए कि अपने आप को सेफ्टी बनाए रखें जहाँ भी जाते हैं। बाकी ठीक ठाक है। तो बात कर लेते हैं अंत में आज के विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय जो है वो आपके लिए आज कह रहा है कि आज आपको माँ भगवती की आराधना करनी चाहिए। साथ ही में जो है माँ भगवती के मंत्र जैसे कि ओम ऐंग ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे नमः, इस मंत्र का आप जाप भी कर सकते हैं। आपको बहुत ही उम्दा नतीजे देखने को मिल सकते हैं। अगर आप जो है तकरीबन जो है इक्यावन बार जो है जाप करते हैं या फिर 108 बार जाप करते हैं तो साथ में आप एक जल का लोटा भर कर रख लीजिए और सिमरन कर रहे हैं, यानी कि भजन करें जो भी आपके मंत्र हैं या सदगुरु के मंत्र हैं, और उसके बाद जो है वो पानी जो है आपने जल का लोटा भरा हुआ है उसको आप पी सकते हैं या फिर घर में उसका छिड़काव कर सकते हैं। इससे जो है पॉजिटिव ऊर्जा बनी रहेगी, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।